हेलो एब्रिवन आप सभी का स्वागात है computer ग्यान केंद्र चेनल पर और आज की वीडियो में बात करने वाले पिजीडी से सेकेंड सेम के इंतरकत इंटरनेट और वेब पिज डिजाइनिंग सब्जेक्ट के बारे में इंटरनेट क्या है इसके इतिहास और विकास को समझाईए इसके अलावा इंटरनेट में अंतर क्या होता है इसको आपको अंतर को लिखना है यूनिट सेकेंड की बात करने तो बहुत सारे कौस्चन बनते है लेकिन मुक्रूब से सारे के सारी कौस्चन HTML से संबंदित ही बनतें पहला जैसे HTML क्या है समझाईए HTML के बिभीन वर्जन कौन कौनसे समझाईए HTML के कोई भी पाँच आवस्य टैग कौन से होते हैं वो समझाईए HTML में table tag को समझाईए HTML में text formatting tag को समझाईए तो overall unit second जो है उसमें आपको यहाँ पर tag से संबंदित और HTML से संबंदित question देखने को मिलेगी अब बात करते हैं unit third की unit third से पहला प्रशनाता जावा स्कृप्ट में control statement branching को समझाईए इसके अलावा जावा स्कृप्ट में control statement looping को समझाईए मुक्रूप से दोई चीज़े होती है looping होती है branching होती है तो दोनों को आपको बहुत अच्छे स्तियार करके जाना है important है जावा स्कृप्ट में alert prompt or confirm box को समझाईए फोर्थ की पहला प्रश्ण एक्सप्रेशन वेब क्या है इसमें वेबिन ने चरणों का प्रयोग करके एक वेबसाइट कैसे फोर्थ की बात करते है वर्डप्रेश की वेबसाइट क्या है और इसे कैसे एड करते है वर्डप्रेश प्लग इन कैसे इंस्टॉल को है तो पांच मुख के प्रशन है, जो यूनिट फेफ्ट से है और ये पाच ओई यूनिट के प्रशन जो है आपको इंटरनेट और विप पिज डिजाइनिंग सब्जेक्ट है, पिजडी से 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 केंड से हैं, इसकी तेयारी आपको अच्छे से करके जाना है, एक्जाम के लिए, झाल झाल झाल